व्यास जी ने 18 पुराणों का सार सिर्फ एक श्लोक में दिया। वो श्लोक है अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य वचन दयम परोपकार पुण्याय पापाय परपीड़नम। अर्थात परोपकार से बड़ा कोई पुण्य नहीं, दूसरों को सताने से बड़ा कोई पाप नहीं। गोस्वामी तुलसीदास जी ने विश्व धर्म की स्थापना की। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। कि किसी को पीड़ा देने से बड़ा कोई अधर्म नहीं है और किसी को खुशियां देने से बड़ा कोई भी धर्म नहीं है। एक छोटी सी कविता के माध्यम से इसको समझते हैं। कागज के एक फूल ने डाली की कली से कहा, कागज के एक फूल ने डाली की कली से कहा, तू क्यों इठलाती है, इतना क्यों मुस्कुराती है, तेरा जीवन तो बड़ा छोटा है, जल्द ही तू धूल में मिल जाएगी। कली ने तपाक से उत्तर दिया, कली ने तपाक से उत्तर दिया, वह जिंदगी ही क्या जो सिर्फ अपने लिए जी जाए, वह जिंदगी ही क्या जो सिर्फ अपने लिए जी जाए, तुम्हारी भांति सिर्फ अपनी ही सुंदरता बढ़ाए। माना माना कि औरों की तरह मैं भी समय के गर्द में मिल जाऊंगी, पर सबको जाते जाते अपनी खुशबू तो देती जाऊंगी, पर सबको जाते जाते अपनी खुशबू तो देती जाऊंगी।